Hello friends, मैं हूं मंजू कास्तूर और kastoorrasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे अप्पे। चलिए बढ़िया स्वादिष्ट बनाने शुरू करते हैं अप्पे। तो सबसे पहले एक बॉल में मैंने सूजी ले ली है, इसे मैंने दूसरे बॉल में ट्रांसफ़र कर दिया है। उसी का हाफ मैंने दही ले लिया है, दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। और इसको हम मैश कर लेंगे अच्छी तरह से। देखिए थोड़ा सा पानी और डालेंगे इसमें, अभी दही ये गाढ़ा है क्योंकि बैटर, तो इसको अच्छी तरह से देखिए मैंने घोल लिया है। बैटर हमारा इस तरह से तैयार हो गया है। इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह से है। देखिए इसे ढककर आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे ताकि हमारी सूजी फूल कर सेट हो जाए। देखिए ये तैयार है। देखिए कितनी अच्छी तरह से फूल गया है। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियाँ ले ली हैं, जैसे जो भी आपके पास सब्जियाँ ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने ये गाजर ली है, यहाँ पर मैंने आधी गाजर ली है और ये दो मैंने हरी मिर्च काट कर ली हैं, ये प्याज ली है दो, और ये टमाटर, दो टमाटर लिए हैं। आपके पास जो भी वेजिटेबल है आप यूज कर सकते हैं, ऑप्शनल है ये। इनको करेंगे हम थोड़ा मिक्स। और देखिए यहाँ वन टेबल स्पून काली मिर्च डाली है, छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा, नमक स्वाद अनुसार, धनिया पाउडर वन टेबल स्पून, और यहाँ पर सब्जी मसाला डाला है वन टेबल स्पून, और ये मैंने खाने सोडे का यूज़ किया है हाफ टेबल स्पून। आप तड़का तैयार करेंगे। ये मैंने एक चमचे ऑयल में राई डाल दी है वन टेबल स्पून, और इसी में कड़ी पत्ता लीव्स डाल देंगे। देखिए ये हमारा तड़का बनकर तैयार हो चुका है और इसको ट्रांसफ़र कर देंगे इसी में। तड़के से इसका टेस्ट और भी बढ़िया हो जाता है अप्पे का। इन सबको कर लेंगे मैश। तो लीजिए ये हमारी सब्जियां सारी मैश हो चुकी हैं इसमें। अब चलते हैं अगले प्रोसेस की ओर। ये हमने यहाँ पर अप्पे पैन ले लिया है और इसे गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए। इसी में हम ऑयल लगा लेंगे। आपके पास कोई भी ऑयल है, प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ मैंने देसी घी लगाया है। इसमें थोड़ा भुना हुआ जीरा और राई डाल दी है। इससे अप्पे का टेस्ट और भी बढ़िया आएगा नीचे से। जब हम इसके ऊपर डालेंगे, अप्पे तैयार करने के लिए घोल डालेंगे तो नीचे ये चिपक जाएँगे इसके और देखने में भी बहुत बढ़िया लगेंगे। खाने में तो हैं ही बढ़िया। तो लीजिए इस तरह से हमें सेट करते हुए डालना है चम्मच की मदद से। तो इसी तरह से सारे सांचे में मैं इसको डाल दूँगी। देखिए, और गैस की फ्लेम लो टू मीडियम ही रखेंगे। हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी कुक ना करें क्योंकि ये आराम से बहुत अच्छे से सिकते हैं, वरना अंदर से कच्चे रह जाएँगे हाई फ्लेम पे होने से। और इसको हम ढककर कुक करेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक हम इन्हें नीचे से सेकेंगे। देखिए, ऊपर से थोड़े सिके सिके से हो गए हैं, ऊपर से घी लगा लेंगे थोड़ा। तो चलिए, ऊपर से भी हमारा घी लगकर तैयार हो गया है। अब हम इसे ऐसे पलट देंगे। अप्पे पैन में ही इस तरह की टूथपिक आती है, इससे आसानी से ये अप्पे पलट सकते हैं। देखिए कितने अच्छे तरह से पलट रहे हैं ये। तो लीजिए, एक तरफ से तो सेक गए हैं, इसी तरह से हम दूसरी तरफ से सेक कर तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, इसे भी हम इसी तरह से सेक कर तैयार कर लेते हैं। ऊपर से भी हम घी लगा लेते हैं इस तरह से। तो लीजिए, हमारे अप्पे बनकर तैयार हैं। और यहाँ मैंने चटनी के साथ इसे सर्व किया है। आप रेड चटनी का प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने सॉस लिया है, तो ये सॉस के साथ सुबह नाश्ते में आप इंजॉय कीजिए। सॉस के साथ, मेयोनीज के साथ, और इसके साथ चाय भी ले लीजिए। घर में आए हो मेहमान तो आप भी खाइए, उन्हें भी बनाकर खिलाइए। यकीन मानिए अप्पे खाने में बहुत टेस्टी होते हैं। वीडियो देखने के बाद मेरा चैनल लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों।